फिल्म स्टार्ट होती है जॉन और एलिस के गुड मॉर्निंग से फिर जॉन अपने साइकल पे अपने ओफिस जाता है वहाँ पर हमें पता चलता है कि जॉन अपना कम ठीक से नहीं कर पाता है इसलिए उसका बॉस उसे समझाता भी है दूसरे तरफ एलिस जोब इंटर्यू के लिए जाती है लेकिन उसे जॉब नहीं मिलती है उसके बाद एलिस घर आ जाती है तो वहाँ पर उनके घर का लेंडलॉड उनके घर का रेंट लेने आता है उसका नम आर्मी होता है आर्मी जॉन और एलिस के कॉलीज में साथ ही पढ़ता था and तब से वो एलिस को पसंद करता है और जॉन से नफरत अब एलिस उसे एक चेक देती है और तब वहापर जॉन आ जाता है लेकिन जाते वक्त आर्मी जॉन का मजाग भी उड़ाता है रात को वो दोनो college के दोस्तों की party में जाते हैं लेकिन वापर उन दोनों को कोई भाव नहीं देता फिर उस party में Chuck और उसकी wife Lewis आती है Chuck John का best friend होता है वो दोनों मिलकर साथ में बहुत beer भी पीते हैं अब इस moment पे हमें ये realize हो जाता है वो एक old lady को देखती है जो एक drum से एक कीमती tea pot निकाल रहे थी तो Alice उसका पीछे करते हुए उसकी antique shop में चली जाती है Alice अभी shop में उस tea pot को डूना स्टार्ट कर देती है और मौका देखकर उसे चुरा लेती है फिर गाड़ी लेकर हो वहाँ से चली जाती है Alice इस tea pot को पाकर बहुत खुश होती है यहाँ तक कि वह सोते वक्त भी उस tea pot को अपने पास ही रखती है अब अगले दिन Alice जॉब के सिलसले में किसी को call कर रही होती है और साथी साथ अपने बालों को भी style कर रही होती है और इसके चेकर में Alice को एक shock लगता है तो tea pot उसे फिर से पैसे देता है इसके बाद Alice अपने आपको तरह तरह से torture करकर काफी सारी पैसे कमा लेती है और वही दूसी तरफ, John का boss उसे नौकरी से निकाल दिता है क्योंकि John को गम ठीक से करना नहीं आता है फिर John अपने घर पर आता है वहाँ पर सारी चीज़े बिखरी हुई होती है वहाँ पर उसे खून भी दिखता है ये देखकर John बहुत ज़्यादा tension में आ जाता है उसे लगता है कि उनके घर में कोई चौर गुश चुका है और उसे Alice के चिंता होने लगती है लेकिन Alice पिलकुल ठीक होती है और वो पैसे वो John को दिखाती है लेकिन John को फिर भी विश्वास नहीं आता फिर Alice उसे एक बार और जोर से मारती है और टीपॉर्ट से पैसे बरसने लगते हैं अब वो दोनों बैट कर बाते करने लगते हैं यहाँ पर Alice कहते है कि यह भगवान का दिया एक गिफ्ट है जो कि भगवान ने हम दोनों को दिया है Alice यहाँ पर John को यह भी कहती है कि इस टीपॉर्ट की मेजद से हम अपने सारे सपने पूरे कर सकते हैं और अपने पूरी लाइफ में अब हमें कभी भी काम करना नहीं पड़ेगा लेकिन John कहता है कि मुझे नहीं लगता है कि यह कुछ अच्छा इडिया है इसका अंत बहुत बुरा हो सकता है अगली सुबा John Alice के लिएक लेटर छोड़ कर वासे चला जाता है जिसमें लिखा होता है कि वह इस टीपोर्ट को वापस करने जा रहा है लेकिन वह एंटिक शॉप बंद होती है इसके पाद John इस टीपोर्ट का सही प्राइस जानने के लिए एक मशूर TV प्रोग्राम के पास जाता है जो कि अपने एंटिक समानों के लिए मशूर होता है लेकिन इस वज़े से एक चाइनीज आजमी की नजर इस टीपोर्ट पर पढ़ जाती है और इस आजमी को देखकर हमें ये पता चलता है कि वह इस टीपोर्ट को बहुत समय से ढून रहा है फिर जॉन घर पर वापस आने के बाद एलिस से प्रॉमिस लेता है कि जब हमारी प्रॉबंस ज़्यादा बढ़ने लगेंगी तो मैस टीपोर्ट का यूज़ करना बंद कर देंगे और एलिस भी इस बात पर मान जाती है और उसे प्रॉमिस कर देती है अब ये दोनों टै करते हैं कि ये वन मिलिन डॉलर्स कमाएंगे फिर वो दोनों अलग-अलग तरीके से अपना आपको पेन देकर बहुत सारे पैसे कमाते हैं और थोड़े ही समय में वो अपना सारा लोन चुका देती है तभी उनके डॉर पर कोई आ जाता है तो एलिस टीपॉट को छुपा देती है बाहर उनके गेट पर दो ट्विन ब्रॉदर्स होते हैं और अचानक सही वो दोनों जॉन को मारने लगते हैं दरसल उस ओल्ड वुमेन की डेथ हो गई थी और मरने से पहले उसने कहा था कि टीपॉट चौरी हो गए है और तब से उसके ग्रेंट संस उस टीपॉट को ढूण रहे है और टीवी से उनने बता चला कि टीपॉट जॉन के पास है तो अब वो दोनों अपने टीपॉट जॉन से मांगते हैं लेकिन यहाँ पर Alice John को बचाने के लिए कहती है कि उन्होंने टीपोर्ट बेज़ दिया है तो इसके बदले वो पैसे मांगते हैं तो Alice उन्हें यहाँ पर पैसे लाकर दे देती है और वो दोनों यहाँ से चले जाते हैं अब John यहाँ पर Alice को कहता है कि अब हमें इस टीपोर्ट के बारे में कुछ जानना होगा फिर वो दोनों एक लाइबरियू में जाते हैं जहाँ पर उन्हें एक टीपोर्ट की किताब मिलती है किताब पढ़ने से इन्हें पता चलता है कि यह टीपोर्ट 2000 साल पुराना है और इस बुक में इस टीपोर्ट के खतरों के बारे में भी लिखा होता है तो Alice इस पेज को देखकर जल्दी से फार्ट देती है और उसे अपने बैग में डाल लेती है फिर जॉन जो उस किताब को पढ़ता है तो Alice कहते है कि यह किताब बहुत पुरानी है और हमें इस किताब पर ज़्यादा भरुसा नहीं करना चाहिए अब Alice की यह बाते सुनकर जॉन भी शान्त हो जाता है और इसके बाद वो अपने सारे सापने पूरे करने लगते है और एक महांगा सा घर भी लेते है वहाँ पर वो एक पार्टी भी रखते है लेकिन तब उनके डौर पर वही चाहिनीस आदमी आजाता है इस आदमी का नाम ली होता है और वो Alice और John says टीपोड के बारे में उनसे बात करना चाहता है तो इस पर John के उता है कि उसे एक पर Alice से बात करने होगी जॉन एलिस से कहते है कि शायद उने डॉक्टर ली की बात सुन लेनी चाहिए लेकिन एलिस कुछ सुनना नहीं चाहती तो वो दोनों डॉक्टर ली को ये जूट बोल देते हैं कि उन्होंने टी-पॉर्ट को बेज दिया है आर्मी इन दोनों के एश और आम को देखकर इन से जलने लगता है इसलिए आर्मी उन दोनों को तंग करने के लिए जॉन के आतों से टी-पॉर्ट छीन कर वाँसे भागने लगता है और अपने ट्रक के उपर खड़ा हो जाता है लेकिन नीचे एलिस उसे टी-पॉर्ट लोटाने के लिए कहती है लेकिन आर्मी उन दोनों को परिशान करने के लिए उस टी-पॉर्ट को रोड़ पर फेंक देता है और अपने ट्रक से उसे कुचल देता है अब जॉन और एलिस जल्दी से T-pod के पास जाते हैं लेकिन उस T-pod पर एग भी खुरूँश नहीं होती है और इसके बाद जॉन एलिस को कहता है कि अगर हमें इस T-pod के बारे में जानना है तो हमें Dr.Lee से मिल नहीं होगा और इसके बाद और डॉक्टर ली के पहुच जाते हैं तो डॉक्टर ली ने बताते हैं कि ये टीपोट 2000 साल पुराना है और इस टीपोट ने इतियास के बहुत बड़े बड़े लोगों की लाइफ को बरबात कर दिया है अगर आपके अंदर थोड़ी सी भी बुराई है तो ये टीपोट उसे बहार निकाल लेगा तो जॉन डॉक्टर ली से पूचता है कि इस टीपोट को डेस्ट्रोई किस तरह से किया जा सकता है तो डॉक्टर ली कहते हैं कि ये टीपोट अनब्रेकेबल है तुम ये टीपोट मुझे दे दो और मैं इस टीपोट को पूरी दुनिया से चुपा लूँगा और मैं इसे एक ऐसी जगा पर रख दूँगा जहापर मैं खुद भी से नहीं डून पाऊँगा लेकिन इस बात पर एलिस एग्री नहीं करती उसे लगता है कि वो दोनों इस टीपोट को एंडिल कर सकते हैं लेकिन जोन यहाँ पर एक बात नोटिस करता है कि जब उनकी लाइफ में टीपोट नहीं था तब एलिस कुछ और थी और जब से उनके पास ये टीपोट आया है तब से एलिस कुछ और है और यहाँ पर डोक्टर ली की बात बिल्तु सच सा भित हो रही थी कि यह टीपोट अंदर की बुरायों को बाहर निकाल देता है अब रात को सोते वक्त एलिस को कुछ अजीब सी आवादे सुनाई देती है और उनके घर के अंदर वही ट्वीन ब्रदर्स होते हैं जोन और एलिस टीपोट के साथ बाहर निकल कर आते हैं यहाँ पर ट्वीन ब्रदर्स को पहले सी बता होता है कि इन दोनों के पास टीपोट है तो जोन यहाँ पर उन दोनों से पूछता है कि तुम्हें पहले में बता था कि हमारे पास टीपोट है तो तुमने टीपोर्ट की बज़ए पैसे क्यों लिए तो अब ये दोने यहाँ पर बताते हैं कि वो दोने इसकी पावर से डरते हैं इसलिए वो लोग टीपोर्ट को लेने नहीं चाते हैं हमें तो सिर्फ पैसे ही चाहिए और उस राक्षास का तुम ही रखो लेकिन ये देखर Alice एग्रासी हो जाती है और उनके पीछ में जगरा होने लगता है यहाँ पर John भी बेहोश हो जाता है और Alice अकेली उन दोनों से लड़ने लगती है तो ब्रदर्स Alice को भी बेहोश कर देती है अब अगले दिन जब John होता है तो Alice रो रही होती है और Alice रोते रोते जोन को कहती है वो लोग सारा पैसा ले गए तो यहाँ पर जोन कहता है कि हम फिसे पैसा कमा लेंगे अब Alice फिर से अपना आपको हार्म करके पैसे कमाने लगती है जो बहुत कम होते है लेकिन इससे जोन समझ जाता है कि हम जैसे जैसे इस टीपोट को यूज करते जाएंगे वैसे वैसे टीपोट पैसे कम देने लगता है अब जोन की पैसे कमाने की बारी आती है तो वो लोग एक कलब में जाते हैं जहाँ पर जोन जान पूछ कर जगड़ा करता है वाँ पर वो शक्स जिसे जोन जान पूछ कर लड़ता है उसके बहुत बुरी हालत कर देता है अब जोन से मिलने के लिए फिर से डॉक्टर ली आते हैं डॉक्टर ली आपर जोन को कहते हैं कि ये टीपोट तुमारी लाइफ को बरबाद कर रहा है लेकिन जॉन कुछ नहीं समझता दूसरी दर्फ एलिस एक जगह पर बैठी होती है तब वाँ एक लड़का चानक से गिर जाता है तो उसके किरने की वज़े से टीपोट एलिस को पैसे देता है इसका मतलब ये था कि टीपोट के मालिक के अलावा अगर किसी को भी पैसे देता है ये बात एलिस तुरान घर जाकर जॉन को भी बताती है तो वा ऐसी जगह पर जाते है जहाँ पर दूसरे लोगों को बहुत पैसे कमा लेते है अब वो दोनों कार में होते है और एलिस ड्राइव कर रही होती है और वो और भी जदा पैसे कमाने चाती है तभी उनकी गाड़ी के आगे एक आदमी आ जाता है और यहाँ पर एलिस के सेपर पागलपन सवार होता है और वो इस आदमे पर गाड़ी चाड़ाने वाली होती है लेकिन जॉन टाइम पर हैंडल को मोड लेता है अब जॉन को लगता है कि यह सब आउट ओफ कंट्रोल हो रहा है और वो यह सब रोकना चाहता है इस वज़े से उन दोनों के बीच जगड़ा होने लगता है और एलिस कार से नीचे उतर जाती है और तभी हम आपर टीपॉट में से पैसे बरसने लगते हैं अब इस एलिस को यह समझ में आ जाता है कि जब भी किसी को mentally pain भी होगा यह टीपॉट तब भी उसे पैसे देगा अब वो दोनों एक साथ बैट कर एक दूसरे को अपने secrets बताने रखते हैं यहाँ पर जॉन को एलिस के बारे में बहुत सारी बाते पता चलती है जैसे कि वो शादी से पहले आर्मी के साथ intimate भी होई थी इस वज़े से जॉन को बहुत बुरा लगता है अब जॉन आर्मी के घर जगड़ा करने के लिए जाता है लेकिन उल्टा आर्मी ही जॉन को पीट देता है तब ही उसकी नजर टीपॉट पर पढ़ती है और वो उसके अंदर पैसो को भी देखता है तब ही एलिस इस टीपॉट को लेकर यांसे चली जाती है लेकिन हम आर्मी को भी ये टीपॉट पसंद आ जाता है इसके बाद ये दोनों अलग-लग लोगों के जगड़े करा कर खूब पैसे कमाते है लेकिन एलिस को इससे भी मन नहीं बढ़ता और वो जोन से कहते हैं कि हम किसी बुरे आदमी को मार देते हैं तो हमें काफी सारे पैसे मिल जाएंगे एंड इसके बाद हम टीपॉट को यूज़ करना बंद कर देंगे वो लोग अबलाश को ठिकाने लगाने के लिए एक गड़ा भी खोद देते हैं लेकिन ये बात जॉन को पसंद नहीं आती यहाँ पर एलिस का बिहेवर और ज्यादा बुरा हो चुका होता है अब जॉन ऐलिस को टीपॉट और उसमेंसे किसी एक को चुनने के लिए कहता है लेकिन ऐलिस जवाब नहीं देती मतलब उसका अंसर टीपॉट था अब जॉन डॉक्टर ली के घर जाता है और उनसे मदद मागता है और पूछता है कि ऐलिस को कैसे रोका जाए तो डॉक्टर ली कहते हैं कि उसे रोकने के लिए कोई रास्ता नहीं है Alice को अब तुम्हें ही handle करना होगा जब भी कोई टीपॉट को चुरा लेता है तो टीपॉट उस शक्स पर कबज़ा कर लेता है और इस पावर से बशने के लिए तुम्हें खुद से उस टीपॉट को मेरे हवाले करना होगा वही दूसी तरफ हम Alice को देखते हैं जिसे अपने आइने में वही old woman दिखाई दीती है और वो घबरा जाती है उससे अपने bed पर किताब का warning वाला page भी दिखता है अब रात को John Alice से कहता है या तो तुम्हें इस टीपॉट को छोड़ दो वहना मैं खिड़की से कूच जाऊंगा तो Alice उसे promise करती है लेकिन John को ऐसा लगता है Alice अपना promise seriously नहीं कर रही है तो वो window से कूच जाता है लेकिन John बिल्कुल ठीक होता है ये देखकर Alice भी अपनी गलती को माच जाती है और वो भी इस टीपॉट को छोड़ने के लिए तई आर हुजाती है अब रात को सोते समय इनके गर में कोई अंजान आदमी आ जाता है अब John नीचे आता है और टीपॉट उसे वापर नहीं दिखता लेकिन वापर पहुचकर उले खोन दिखाई देता है तभी पीछे से आर्मी गल लेकर वापर पहुच जाता है और उन दोनों को शूट करने वाला ही होता है तभी John आर्मी के हाथ पर मारता है और उन दोनों के बीच लड़ाई शुरू हो जाती है तब ही वहाँ पर आर्मी की वाइफ बेंडी भी आ जाती है और वो दोनों Alice और जोन को मारने के लिए तयार हो जाते हैं लेकिन तब ही वहाँ पर ट्विन ब्रोदर्स भी पहुँच जाते हैं और अपने टीपॉट को आर्मी से मांगते हैं लेकिन वो लोग नहीं देते तो वो ब्रोदर्स आर्मी को शूट कर देते हैं अब उन चारों के बीच गन फाइरिंग होने लगती हैं और अचानक से सब कुछ शांत हो जाता है और जब यह दोनों चेक करते हैं तो चारों लोग मारी जा चुके थे यहाँ पर एलिस ने अपने सारे पैसे लुइस के राव कर दिये होते हैं यह देखकर वो काफी ज़दा खुश होते हैं दूसरी तरफ डॉक्टर ली दब्रास टीपॉर्ट को समुदर की गरायों में नीचे छोड़ देते हैं और यह पर यह मूवी खत्म हो जाती है